भाजपा के मुख्य प्रवक्ता एवं विधायक अजय चंद्राकर ने मुख्यमंत्री द्वारा युवाओं से भेंट मुलाकात कार्यक्रम में उनके द्वारा की गई घोषणाओं को लेकर सवाल उठाया है। अजय चंद्राकर ने कहा कि हमारा देश आज़ादी के अमृत काल का जश्न मना रहा है, लेकिन chattisgarh में युवाओं को ठगी का शिकार होने से आज़ादी अब तक नहीं मिली है। युवाओं के कार्यक्रम में मुख्यमंत्री जो चाहे वे घोषणाएं कर रहे हैं। उन्होंने मुख्यमंत्री से सवाल किया कि ये चालीस हजार नौकरियां कौन सी हैं जिसकी आप घोषणा करते हैं, उसके परिणाम कब तक आने वाले हैं, कौन-कौन सी एजेंसियां परीक्षा ले रही है या आप सीधे इन युवाओं को नियुक्ति पत्र दे रहे हैं।
माननीय मुख्यमंत्री जी युवाओं के कार्यक्रम में रॉक स्टार की तरह अपनी प्रस्तुति दे रहे हैं, जो चाहे वो घोषणा कर रहे हैं। मेरा सीधा सा सवाल है आपसे कि एक चालीस हजार नौकरियां कौन सी हैं जिसकी आप घोषणा करते हैं, उसके परिणाम कब तक आने वाले हैं, कौन-कौन एजेंसियां परीक्षा ले रही हैं, या सीधे आप नियुक्ति पत्र दे रहे हैं, या कौन सी विधि आप एक चालीस हजार नौकरियों के लिए अपना रहे हैं। कृपया इसको स्पष्ट करें। आज़ादी के इस अमृत काल में आप प्रदेश के युवाओं को ठगना बंद कीजिए और स्पष्ट रूप से ये बताएं कि ये नौकरियां कब तक लोगों को मिल जाएंगी, अवधि सहित। ये अपेक्षा मैं आपसे करता हूं। और नहीं तो आप अपने पद को छोड़कर ये असत्य कथन करना बंद कीजिए।